पागता आपका इस स्पेशल डिपोर्ट में मैं हूँ आपके सार सुतिश रवास्तों क्यूं शेहबाज बहुत रोए ये खबर आपको बताए दसल पाकिस्तान में 24 घंटे के अंदर तीन इलाकों में खूनी घमासान मच रहा डेरा गाजी खाँ, खैवर पक्तून खाँ और बलूचेस्तान में बीते 24 घंटे के अंदर दो बड़ी आतिंकी घटनाए और खूनी मुटभेड हुई जिसने पाकिस्तान की आर्मी को बुरी तरह दहला दिया, लेकिन इसके बाद भी पाकिस्तान की आर्मी बड़ी बड़ी दिया हाक रही है और पाकिस्तान के प्रधान मंत्री शेहबाज शरीफ घुटनों पर नज़रा रहे हैं, देखे रपोर्ट पाकिस्तान के अंदर कुछ ऐसा हुआ है कि चीन के घोश उड़ गए हैं, चीन की राजधानी बीजिंग के अंदर चीन के राजश्रपति शेह जिन पे काफी बेचैन नज़र आ रहे हैं, दीते दस सालों में चीन के नागरिक दुनिया में एतनी बेरहमी से कभी कहीं नहीं मारे गए हैं, दरसल पाकिस्तान के अंदर खेबर पक्तूलखवा में शांगला इलाके में एक बहुत बड़ा आत्मगाती हमला हुआ है, और इस समले में कई चाइनीज नागरिक मारे गए हैं, चाइनीज नागरिक पाकिस्तान के अंदर इंजीनियर का काम कर रहे थे, खैबर पक्तूनखवा के मलकंद के पास पुलिस उप महन रिक्षक ने बताया कि शांगला के बेशम शहर में उस गारी पर हमला हो गया जिसमें चीन के नागरिक बैठे हुए थे, आतंकवादियों ने विस फोटकों से भरी पूरी गाड़ी उस स्वाहन में ले जाकर टक्रा दी, जिसमें चीन के पाँच इंजीनियर बैठे हुए थे, ये सभी चाइनीज इंजीनियर इस्लामाबाद से कोहिस्तान जा रहे थे, जैसे ही ये हमला हुआ पाकिस्तान के सुरक्षा बलो ने पूरे इलाखे की घेराबंदी कर दी और संदिक्दों की तलाश शुरू कर दी है। पाकिस्तान को जख्म पर जख्म लग रहे हैं। पाकिस्तान की सेना ने अपनी जूठी ताकत का वर्णन करते हुआ है। इस बात को कोई तवज्जो नहीं दी कि फ्रंटियर कोर के 24 साल के जवान सिपाही नुमान फरीद को आतंकियों ने बेरहमी से मार डाला। नुमान फरीद मुझफर गड़का रहने वाला था और फ्रंटियर कोर बलुचिस्तान में कारे रख था। पाकिस्तान की सेना आतंकिवादियों को खत्म करने के लिए दुर्बत में इस वक्त भी सर्ज ऑपरेशन चला रही है। नौ सेना बेस पर हुए इस हमले के एक हफ़ते पहले गवादर पोर्ट अथॉर्टी पर भी हमला हुआ था। लगातार आतंकिवादियों ने पाकिस्तान की कमर तोड़ दी है। लेकिन हैरानी की बात ये है कि शाबाद शरीफ आतंकिवादी हमलों को विफल करने के लिए सुरक्षाबलों की सराना कर रहे हैं। अजीम कुर्बानियों के बाद और बेपना तवानायां खर्श करने के बाद और वसाइल खर्श करने के बाद इस दहिशत गर्दी का वापस हाना एक किसी भी अलमिये से कम नहीं। अब दुबारा इसका सर कुचलने के लिए हमारे यही शहीद और गाजी हतेली पे जान रखकर इनका मुकाबला कर रहे हैं। बीते 24 घंटे में डेरा गाजी खान में भी भारी खूनी गदर मचा हुआ है। पाकिस्तान की सेना खोज-खोज कर विद्रोहियों को मारने में जुटी है। पाकिस्तान में तब ये दावा किया था कि इन हवाई हमले में तैरीके तालिबान के आतंकी कमांडर मारे गए थे। इसके बाद में अफगानिस्तान के रक्षा मंत्राले ने भी घोशना की थी कि अफगान सेना ने हवाई हमलों के जवाब में सीमा पर पाकिस्तानी सेनिकों को निशाना बनाया है। जड़प में पाकिस्तानी सेना का एक अधिकारी भी मारा गया जबकि तीन सैनिक और चार नागरिक गायल हो गया अफगान सेना के एक सैनिक कीपी इसमें मौत होई थी दूसरी तरब पाकिस्तान के अंदर बलुचिस्तान प्रांध में बलुचिस्तान लिबरेशन आर्मी लगातार चाइनीज नागरिवों पर हमले करती रहती है चीन का ही ये बयान था कि 2008 और 2009 में पाकिस्तान में चीनी राजनाईकों के अपहरण की योजना बनाई गई थी हमले में दो पुलिस सदिकारी मारे गए थे 21 अप्राइल 2021 को क्वेटा में पाकिस्तान में चीनी राजदू नोंग रोंग को निशाना बनाने के लिए पाकिस्तानी तालिबान ने एक आत्म गाती बंब विसफोट किया था बंबारी के दोरान नोंग रोंग होटल में थे लेकिन वो बच गए 14 जुलाई 2021 को खाबर पक्तूनख्वा में एक बंब विसफोट में नो चीनी मजदूरों की मौत हो गई ये हमला तब हुआ जब विसफोटक ले जा रहा एक वाहन चीनी इंजिनिरों को एक निर्मान स्थल पर ले जा रही बस से ठकरा गया 20 अगस 2021 को भी बलुचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने गौादर में चीन के नागरिकों को ले जा रहे एक वाहन को निशाना बना कर आत्मगाती बम विसफोट किया था इसमें दो बच्चे मारे गए थे 26 अपरेल 2022 को कराची विश्व विद्याले के कन्फूशियस इंस्ट्यूट में बलुचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने एक आत्मगाती बम विसफोट किया था जिसमें तीन चीनी अधिकारी और उनके पाकिस्तानी ड्राइवर मारे गए थे चीन के नागलिकों को पाकिस्तान के अंदर तालिबान और बलुचिस्तान दोनों के विद्रोही गोटों का हमला जेरला पड़ रहा है तेहरी के तालिबान इसलिए चीन के नागरे को पर हमले करता है क्योंकि चीन के अंदर ओइंगर रीजन में मुसल्मानों के साथ टॉर्चर किया जा रहा है जबकि बलुचस्तान के दो ही संगठन इसलिए चीन को हटाना चाते हैं क्योंकि चीन सीपैक्ट के माध्यम से बलुचस्तान के अंदर निर्मान करवा रहा है और वहाँ पर अस्थाई कफजा वरकरार रखने की योजना पर काम कर रहा है इस पेशल डिपोर्ट में पुतिन के महा क्रोथ के बारे में दिखाएंगे क्योंकि मॉस्को आटाक का कंधार कनेक्शन होने की ख़वर सामने भी आ रही और ऐसा इसलिए क्योंकि करिब एक हफते पहले कंधार के एक बैंक को भी आतंकियों ने निशाना बनाया था और इसकी जिम्मदारी खुद ISIS कुरासान ने ली थी और इस अटाक में 30 लोग मारे गये थे ISIS कुरासान वही आतंकि संगठन है जुसने कॉंसर्ट हॉल में घुसकर मास्को को लहुलुहान कर दिया था देखें सिपर रपोर्ट कंधार सोसाइड अटाक का मास्को कनेक्शन ये धमा का मौस्को से 5,269 किलोमेटर दूर अफगानिस्तान के कंधार में हुआ लेकिन अब ISIS कुरासाइड अटाक का कनेक्शन मौस्को अटाक से जोड़ता जा रहा है शायद यही वज़ा है कि मौस्को अटाक के बाद पोतिन जब भी मीडिया से मुखातिब होए उन्होंने एक बाद हमेशा दोह राग हम पोतिन की नई धमकी उनका गुसा सब कुछ आपको दिखाने वाले है लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि कंधार सियोसाइड अटाक का कनेक्शन मौस्को अटाक से कैसे जोड़ा जा रहा है इस वीडियो में दिख रहा आत्मगाती हमलावर विसफोटक से भरा हुआ बैग लेकर बैंक के अंदर पहुचता है हमला वर विसपोटक से भरे बैग के साथ नीचे बैठता है और उसके बाद अपने शरीर में लगे विसपोटक के साथ बेल्ट का आत्मगाती बटन दबा कर खुद को उड़ा लेता है 21 मार्च को कंधार के काबुल बैंक के सामने आत्मगाती हमला उस वक्त हुआ जब अफगानिस्तान में काम करने वाले सैक्रों सरकारी करमशारी अपनी तनफ़ा लेने के लिए बैंक में पहुंचे थे आत्मगाती हमले के दोरान लगभग 30 लोग मारे गए थे और कई लोग घायल हो गए थे अफगान की तालिबान सरकार ने तुरंथ ही आतंकी की तज़्वीरें भी जारी कर दिए यह हमला आतंकी संगठन ISIS ने किया हमलावर उसबेकिस्तान का रहने वाला है आतंकी का नाम असद बेक मदियार रो था असद ने सेंट पीट्स बोग से पढ़ाई की थी असद बेक 2021 में ISIS-क में भरती हुआ था ISIS-क ने बड़ी वारदात करने के लिए काबल भेजा व्लादी मेर पुतिन साफ तोर पर कह रहे है कि हमला आईये साइस ने किया है लेकिन किसके कहने पर किया है? किसने इस हमले के लिए आतंक्यों को पैसे दिये? इसकी जाँच के लिए रूस की जाँच एजनसी एफस बी ने दिन रात एक कर दिया है और वो दिन दूर नहीं जब सच सब के सामने होगा उस दिन पोतिन क्या कहेंगे? यही सोच कर दुनिया के देशों की धार्कने बढ़ चुकी है उसकी जात्की जाँवा जाया जाँच के जाड़िए लात्रशब है जाल इझोने शरी एपस्टे से लाप बढ़ा उन्हों की जाष्पी बढ़ी बदिन पार्शों को बालो मामु पलुएस्टरू. वेटत र्याद व्पल्ने लागिचन व्पिसवाऊथे क्रववे अक्सी उस्टरशेने, पड़बने टिराक्टों सविर्शननमों व मस्क्वे. चेल, कक या उज़े सकाजल, पसेट पानिक व नाशम आप्शिस्टे. पर नजर रख रही भारतीय खोफिया एजनसी के मताबिक मौस्कोव हमले में शामेल आतंग की तहरीके तालिबान टीटीपी से अलग होए लड़ाके ही हैं, जो अबु बकर अलबगदादी के विचारों से प्रभावित हैं. इन ही लड़ाकों ने पाकिस्तान, अफगानिस्तान, सीमा पर I.S.I.S. केर सौन मौड्यूल के नए मौड्यूल को बनाया है. मासकों हमले पर निगाह रखने वाली भारतिये खुफिया एजन्सियां भी अब एक्टिव हो गई हैं, क्योंकि उन्हें अपने यहां के अनेक राज्यों, करनाटक, केरल और तमिलाडू में, अनेक युवाओं को इस बाबत ऑनलाइन डेडिकलाइज किये जाने के बारे मे इस गुट की भूमिका की जानकारी मिली है। इरान और अफगानिस्तान से बाहर इस गुट का मासकों में किया गया हमला सबसे बड़ा हमला बताया जा रहा है। अगजेकर करते हुए मौसकों हमले की आलोचना की जिसके बाद तालिबान प्रशासन ने पाकिस्तान में अपने हाई कमिशन के चीफ को तलब किया और वहां के हालात की जानकारी ली। आद्वियों की मौत हो गई। 2017 में सेंट पीचबर्ग मेट्रोग में बम विस्पोट किया जिसमें 15 लोगों की मौत हो गई। मुक्षिरूप से अफगानिस्तान में इस्थित आईएस की ब्रांच ने 2021 में अमेरिका के अफगानिस्तान छोड़ने के बाद से रूस को निशाना बनाया है। रूस की सुरक्षा सेवा एफएसबी ने 7 मार्च को ही मौसको के पास कलुगा क्षित्र में एक संभावित हमले को रोका था। सवाल है कि आईएस आईएस रूस की बरबादी के पीछे क्यों पड़ा है। तो इस सवाल का जवाब आपको इतिहास के कुछ पन्नों में मिलेगा। आईएस आईएस के रूस को निशाना बनाये जाने में सीरियाई ग्रे युद्ध की भूमी का सामने आती है। रूस के राश्रपती पुतिन ने 2015 में हस्तक्षेप गर विपक्ष और इस्लामिक स्टेट के खिला राश्रपती बसर अल असक का समर्थन किया था। ऐसा करके पुतिन ने सीरियाई ग्रे युद्ध का रुख बदल दिया था। और यहीं से आई-एस रूस के पीछे पड़ गया। ताजा हमला इसका सबसे बड़ा गवा है। जिसका असर रूस योक्रेन की लड़ाई पर भी पड़ा है। योक्रेन ने पूरे देश में हवाई हमले का अलर्ट जारी कर दिया है। और आब स्पेशल रिपोर्ट में दिखाएंगे कंगना वर्सिस सुप्रिया सुनेत की बारी है। क्योंकि कॉंग्रेस की राश्ट्रिय प्रवक्ता सुप्रिया सुनेत और कंगना ररौत का विवाद तूल पकरता जा रहा है। एक विवादित पोस्ट से शुरुई हुई जुबारी जंग अब चुनाव आयो की चौकर तक पहुँच गई है। कंगना की तज़वीर किस्ता सूशल मीडिया पर पूछा गया एक सबार इसकदर वारल हुआ कि उस पर सियासी संग्राम चुड़ा हुआ है। इस इस्पेशल रिपोर्ट में देखिए कंगना वर्से सुप्रिया विवाद की हकीकत क्या है और जानिए सुप्रिया श्रीनेट की सफाई कंगना को कबूल क्यों नहीं। और मच गया बभा। तस्वीर कंगना रनौत की थी सवाल कॉंग्रेस की सुप्रिया श्रीनेत ने पूछा लेकिन हंगामा इस कदर मचा है कि सियासत में तल्क बयानों की सुनामी उठने लगी सुप्रिया श्रीनेत के कतित विवादित पूस्ट पर कंगना ने खुद मोर्चा समाला पार्टी के दिक्कज उनके साथ नजर आए, कॉंग्रेस की प्रवक्ताज सुप्रिया श्रीनेत को बैकपुट पर जाना पड़ा मगर सियासत जारी है, अभी कॉंट्रोवर्सी का विस्तार भी तैह है क्योंकि कंगनाब पंगा लेने से कभी पीछे नहीं हटती सुप्रिया श्रीनेत को भारी ठककर मिल रही है, विवादित पोस्ट पर सुप्रिया की मुसीबत भी बढ़ गई है, चुनाव आयोक से लेकर राश्रीय महिला आयोक तक मामला ओचल गया है मेरे फेस्बुक और इंस्टाग्राम अकाउंट का अकसेस कई लोगों के पास है, उसमें से किसी एक व्यक्ति ने आज एक बेहद घ्रनित और अपत्ति जनक पोस्ट की, मुझे जैसे ही पता चला मैंने सर्वप्रथम उस पोस्ट को डिलीट किया, क्योंकि जो कोई भी I mean, you know, sexualize करना और खास का सबसे ज़्यादा जो मुझे दुख हुआ है, वो जो मंडी जी से छोटा काशी कहा जाता है, पुरे विश्व में छोटे काशी के नाम से प्रसिध है, जहां पे रिशी पराशर से लेकर, रिशी मारकंड्य जी ने तपस्या की है, उसके बारे में इतनी भद्दी टिपनी, तो हम सब मंडी वासी जो है, वो बहुत ही कश्ट हमें हुआ है इस चीज़ को लेकर, विवादी तीर ने हिमाचल वीजेपी के नेताओं को तिल मिला दिया है, हिमाचल प्रदेश के पूरु सियम जैराम ठागुर ने एसे महिला के साथ ही पूरे ह इमाचल का अपमान बताया, वहीं मनोश तीवारी ने भी कॉंग्रिस के खलाब हला बोला है। अकॉंट नहीं था, मेरा यह तो पैरोडी अकॉंट था और उसके किसी ने इस परकार से किया है, लेकिन हैंडल का उन कर रहा है। उनके खलाब क्या मामला दर्स किया क्या। कंप्लेंट उनको करनी चाहिए उनके खिलाब, कारवाई करनी चाहिए। बेटियों के प्रती, यह ऐसी घिनोनी सोच है, जो संसकार युक्ते हैं, जो समझदार हैं, उनको अच्छी तरह बता है, कि रील लाइफ और रील लाइफ में क्या अंतर है। रील लाइफ में एक कलाकार को कई चरित्र निभाने पड़ते हैं, तो क्या वो जो चरित्र निभा रहा है, उसका रील लाइफ का वही चरित्र बनाओगे आप कॉंग्रेस के लोगों, यह आपकी संसकार हैं। सुप्रिया श्रीनेत की इस सफाई पर भी बीजेपी ने पलटवार किया है, सुप्रिया के पैरोडी एकाउंट वाली दलील को भी अमित मालवे ने ट्वीट कर खारिच कर दिया है, कॉंग्रेस की ज्यादा तरनेताओं ने इस विवात से दूरी बना रखी है, जो सुप्र भागे को है, अगर उन्होंने ये कहा है, कि ये किसी ने एकसिस कर लिया है और ये कमेंट डाला है, तो मैं चाहूंगा कि सरकार को चाहिए कि इसका इन्वेस्टिगेशन करें, किन लोगों ने किया है, किसने ये कमेंट किया है, जिसने भी ये कमेंट किया है, उसके खिलाफ कर वा ही होनी चाहिए। के चुनाव में बहुत बड़ा है प्रधान मंत्री मोदी ने महिला सुरक्षा और संबान की मुहिम को धार दे रखी है ऐसे में कॉंग्रिस प्रवक्ता की टिपड़ी पर बखेड़ा तो बड़ा ही होगा इससे अलग कंगना रनौत के मंडी सीट पर चयन की वज़ा को भी चुनाव भी होए हैं और हमेशा है राच परिवार का दबदबा यहाँ पर देखने को मिला है 17 में से 11 बार कॉंग्रेस ने यहाँ पर सीट जीती है जबकि 5 बार बीजेपी और एक बार यह सीट अन्यके खाते में गई है 19 के चुनाव में बीजेपी के राम स्वरूप शर्मा ने यहाँ जीत दर्ज की थी वो भी प्रतिभा सिंग के खिलाब जबकि अनुमान लगाया जाता है कि कि मंडी लोग सभा सीट में राजपूत वोटरों की संख्या सबसे अधिक है इस सीट पर राजपूत और ब्रामवन नेताओं का दबदबा रहा है पहले लोग सभा चुनाओं में ऐसे उम्मिद्वार के रूप में गोपी राम की जीत को छोड़ दें तो अब तक हर सांसद राजपूत या ब्रामवन रहा है कुछ मौके ऐसे भी आये जब दो राजपूत चेहरे आमने सामने थे कंगना रनौत भी राजपूत बिरादरी से आती है बीजेपी ने जाती है समीकरण को साधने के लिए कंगना को चुना है मंडी जनपद में 10 विधान सभा सीटे आती है 2022 के विधान सभा चुनाओ में यहां बीजेपी ने बेहतरीन प्रदर्शन किया था मंडी की 10 में से 9 सीटों पर बीजेपी ने कबजा किया था प्रदेश की 68 सीटों में से सिर्फ 25 सीटें जीतने वाली बीजेपी ने 9 सीटें तो मंडी से ही जीती थी मंडी से कॉंग्रेस सांसद प्रधिभा सिंग ने पिछले दिनों चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया था उनके ऐलान के बाद बीजेपी की लिस्ट में कंगना का नाम आया हलाकि एक बार फिर प्रधिभा सिंग ने चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर की है अगर वो चुनाव मैदान में उतरती हैं तो कंगना के लिए मुश्किल खड़ी हो सकती है राजनीत के धंगल में कंगना का सितारा बुलंद होता है या नहीं ये तो वक्त बताएगा लेकिन कंगना के विवादों की फियरिस्ट बड़ी लंबी है फिल्म हो या राजनीती कंगना खुल कर अपने विचारों को रखती रही है जिसके चलते वो अक्सर विवादों में बनी रही सी थरा महराश्य सरकार पर ट्रिपड़ी के बाद कंगना निशाने पर आ गई थी BMC ने पाली हिल्स इलाके में बने कंगना के ओफिस का एक हिस्सा गिरा दिया था दफ्तर पर बुल्डोसर चलने के बाद कंगना ने ट्वीट कर कहा था मेरे प्रोडक्शन हाउस मनी करनी का फिल्म स्प्राइविट लिमिटेड में पहले फिल्म अयोध्या की खोशना हुई ये मेरे लिए एक इमारत नहीं राम मंदिर ही है आज वहाँ बाबर आया है आज इतिहास फिर खुद को दोराएगा फिल्म मनी करने का की रिलीद से पहले कंगना को करणी सेना की तरफ से चेतावनी मिली थी जिसके जवाब में कंगना ने कहा था मैं राजपूत हूँ और अगर मुझे परशान करना बंद नहीं किया तो एक-एक को बरबाद कर दूँगी सोशान सेंग राजपूत केस में कंगना के मोखर बयान रहे हो या फिर महात्मा गांधी पर विचार सब पर जम कर कांट्रोवर्सी होई है लेकिन इस दफे कंगना की तस्वीर पर सवाल पूछ कर सुप्रिया श्रीनेट ने मुसीबत मोल ली है राश्प्रिय महिला आयोग ने भी इस विवाद में दखल दिया है NCW ने सुप्रिया श्रीनेट के खिलाफ चुनाव आयोग को पत्र लेखकर कार्यवाई की मांग की है NCW ने सुप्रिया के साथ HS अहीर को भी निशाने पर लिया है जैसे ही मैंने ट्विटर पर ये पड़ा हमने इस पर सुप्रिया लिया है और इलेक्शन कमिशन को लिखा है कि इनके अगेंस्ट स्टेप्स लिये जाए खुद सोशल मीडिया के इंचार्ज हो एक पार्टी की और वो भी छोटी पार्टी नहीं है बहुत बड़ी पार्टी की नेता है और बहुत बड़ी नेता है उनके अकाउंट से ऐसा कोई कैसे ट्वीट कर सकता है और सेम ट्वीट दो नेताओं के हैंडल से कैसे जा सकता है और दोनों ही डिनाए कर रहे हैं वारल पोस्ट विवाद से बॉलिवोड की कॉंट्रोवर्सी क्वीन कही जाने वाली कंगना का ब्लॉक बस्टर सियासी आगास तो हो गया है अभी चुनावी संग्राम में कंगना कितना जोहर देखा पाती है ये देखना दिल्चस्पोग चलिए आपको इस्पेशल डिपोर्ट में आप मत्रा लेकर चलते हैं जहां कि लट मार होली तो आपने देखी होगी लट डू मार होली भी देखी होगी लेकिन आज हम आपको अजमेर की भावियों की होली दिखाने जा रहा है जिससे कोड मार होली भी कहते है बड़ी सी कढ़ाई में भरा गया यह पानी और पानी में मिलाया जा रहा रंग यह तैयारी है देवरों की जिनको इंतजार है अपनी भावियों का और भावी के साथ कोड़े मार होली खेलने का अजमेर के ब्यावर में जीननगर समाज नौ योक मंदल की योर से देवर भावी के प्रसेद कोड़ा मार होली का आयोजन की आगया जिसका शहरवासियों ने जम कर आनंद लिया कोड़मार हुली को देखने के लिए शहर वासी उमड़ पड़े आयोजन इस्थल के आसपास लोगों ने छतों पर इखटता होकर आयोजन का अनंद लिया एस अनूठे आयोजन के लिए शहर के बीच पाली बाजार में बड़े बड़े कड़ाओं में भरा रंग और डोल्चियों से भावियों पर रंग उडेलते देवर और देवरों की पीट पर कोड़े बरसाती भाविया नसर आई ये इक अपने आप में अनोखा ही द्रश था आयोजन के तहत योग युवतियों पर कड़ाओं में भरा रंग डोल्चियों में भरकर उडेल रहे थे पर मार रही थे रंगों से भीगी हुई भावियां जैसे जैसे देवरों की पीट पर कोड़े लगा रही थी वैसे वैसे कोड़ा मार होली का माहौल अपने चरम की ओध बढ़ता जा रहा थे इस दोरान पूरा पाली बजार रंग से तर्बतर हो गया कोड़ा मार होली के इस अनुठे आयोजन में उतकस्ट प्रदर्शन करने वाले देवर भावी को समाज की ओर से सम्मानित भी किया गया बर्शों से चला रहा ये आयोजन प्रदेश भर में विख्यात है कोड़ा मार होली शुरू होने से पुर्व आयोजन इस्थल तक लाई गई ठाकूर जी की सवारी को पुना गाजे बाजे के साथ मंदिर पहुचाया गया न्यूज़ टीम के लिए व्यावर से अश्रोप सीम भाटी की ओए और स्पेशल रिपोर्ट में फिलाल अभी के लेतना ही और खबरों के लिए जुड़े रहिया हमारे साथ